प्यारे बच्चों, कक्षा दसवीं गणित विषय के अध्याय तीन प्रश्नावली तीन दशमलव छः के प्रश्न क्रमांक पहले का चौथा प्रश्न, जिसके अंतर्गत यहाँ पर पाँच बटे एक्स ऋण एक धन एक बटे वाई ऋण दो बराबर दो और छः बटे एक्स ऋण एक ऋण तीन बटे वाई ऋण दो बराबर एक। तो अन्य समीकरण युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरणों को हमको हल करना है और इसे सरल करने के लिए सबसे पहले हम क्रमशः इन्हें समीकरण एक तथा दो से नामांकित कर दें। इसके बाद हम मान लेते हैं कि एक बटे एक्स ऋण एक बराबर पी है तथा एक ऋण वाई ऋण दो बराबर क्यू है। अब इस समीकरण को हम ऐसा लिख सकते हैं, पाँच पी धन एक क्यू बराबर दो तथा छः पी ऋण तीन क्यू बराबर एक। इसे हम समीकरण क्रमांक तीन से निर्देशित करें तथा अगले समीकरण छः पी ऋण तीन क्यू बराबर एक को हम समीकरण चार से निर्देशित करें। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम ये समीकरण विलोपन विधि से सरल किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे ऋण तीन है और यहाँ ऋण धन तीन प्राप्त कर लें तो समीकरण विलोपन विधि से सरल हो सकता है। तो यहाँ पे तीन का गुणा करने पर तो पंद्रह पी धन तीन क्यू बराबर दो गुणित तीन अर्थात छः होगा। चौथे समीकरण को हम वैसा ही लिख लें और इसे हम जोड़ने पर लिखेंगे क्योंकि दोनों चिन्ह अलग अलग हैं, कैंसिल हो जाएंगे। पंद्रह पी धन छः अर्थात इक्कीस पी बराबर होगा सात। पी का मान यहाँ से सात बटे इक्कीस होगा और इसे सरल करेंगे तो एक बटे तीन प्राप्त हो जाएगा कैंसिल करने पर। अब हम पी का मान समीकरण तीन अथवा चार किसी भी समीकरण में रखने पर पाँच पी धन क्यू बराबर दो, यहाँ पे पी का मान हम एक बटे तीन लिखेंगे तो पाँच गुणित एक बटे तीन धन क्यू बराबर दो, अथवा यहाँ पे पक्षांतर करने पर क्यू बराबर दो ऋण पाँच बटे तीन हम लिखेंगे। इसे हम सरल करेंगे लघुत्तम लेकर तो क्यू बराबर यहाँ होगा तीन लघुत्तम लेने पर तीन दूनी छः और ऋण पाँच, क्यू का मान एक बटे तीन प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ देख रहे हैं हम पी और क्यू का मान दोनों का एक बटे तीन प्राप्त हुआ है, लेकिन जब हम यहाँ पे जो माने थे हमने एक बटे एक्स ऋण एक बराबर पी, तो यहाँ पी का मान रखने पर एक बटे एक्स ऋण एक बराबर एक बटे तीन, तिर्यक गुणा कर दें हम तो एक्स ऋण एक बराबर तीन प्राप्त होगा। एक का पक्षांतर कर दें तो प्लस हो जाएगा तीन धन एक, इसलिए एक्स का मान यहाँ पर चार होगा। तथा इसी प्रकार से एक बटे वाई ऋण दो बराबर यदि क्यू है तो क्यू का मान एक बटे तीन रखने पर।
तिर्यक गुणा कर दें तो y ऋण दो बराबर तीन, इससे पक्षांतर करने पर y का मान तीन धन दो अर्थात y बराबर हमें पाँच प्राप्त होगा। इस तरीके से देखा आपने कि अन्य समीकरण युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरणों को अलग अलग प्रकार के समीकरण से कैसे प्राप्त करके x तथा y के मान प्राप्त कर सकते हैं।